Tell me pretty lies, look me in the.
Hello friends, मैं अनिरुद्ध शर्मा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल tech master में। और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे how to install Python programming app, जिसे आप IDLE के नाम से भी जानते हैं। बहुत ही ईजी थ्री स्टेप्स में हर एक बिट प्रोसेसर के लिए और Python के हर एक वर्जन के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें चेक करना होगा कि हम लोग internet से कनेक्टेड है या नहीं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं ऑलरेडी internet से कनेक्टेड हूँ। इसके लिए हमें internet से कनेक्ट होना बहुत ही ज़रूरी है। और अगर हम कनेक्टेड हैं तो उसके बाद हमारे पास जो भी browser है हमें उसे ओपन करना है। मेरे पास क्रोम है, मैं क्रोम का यूज़ कर रहा हूँ। जैसे ही क्रोम का टैब ओपन हो जाएगा, हमें वहाँ पे टाइप करना है search बार में W W W dot Python dot O R G. ये जो अभी आपके सामने मैंने वेबसाइट टाइप की है, Python की ओरिजिनल वेबसाइट है। जैसे इसको टाइप करके हम एंटर हिट करेंगे, Python की वेबसाइट का ऑफिशियल पेज ओपन हो जाएगा। और ऑफिशियल पेज पे ही आप देख सकते हैं अबाउट्स के जस्ट नेक्स्ट कॉलम है डाउनलोड्स। उस डाउनलोड्स में थर्ड ऑप्शन है windows. आपके पास जो भी operating system है, आप विंडो का यूज़ कर रहे हैं, मैक ओ एस एक्स का यूज़ कर रहे हैं, या अदर प्लेटफॉर्म जैसे कि एप्पल के लिए अलग प्लेटफॉर्म होता है उसका यूज़ कर रहे हैं, तो उसके हिसाब से आप अपना वर्जन चूज़ कर सकते हैं। मैं windows को चूज़ कर रहा हूँ और जैसे ही मैं windows को चूज़ करता हूँ, मेरे पास बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस आ जैसे आ जाते हैं download करने के लिए। जैसे कि इसमें शो कर रहा है लेटेस्ट वर्जन जो है वो हमारा Python का 3.8.3 है, और जो उससे ओल्ड वर्जन है वो है 2.7.18। और इसने हर एक ऑप्शन के लिए आपको वेरी करके दिखा रखा है कि आपको 64 बिट के लिए फ़ाइल चाहिए और जिप फाइल चाहिए, एग्जीक्यूटेबल इंस्टॉलर चाहिए, वेब बेस्ड इंस्टॉलर चाहिए। इसने ऑलरेडी आपको वेरी कर रखा है। तो जैसे ही हम इस 64 bit web based installer को download करेंगे, क्लिक करेंगे, क्लिक होते ही हमारी फाइल download होना स्टार्ट हो जाएगी। जैसे ही हमारी फाइल download हो जाती है, हम ओपन करेंगे इसे। जैसे ही हमारी फाइल ओपन होगी, जैसे कि मैं बता दूं आपको कि मैं इसको ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका हूं, इसलिए ये सेम मेरे पास इंस्टॉल का ऑप्शन ना देते हुए मॉडिफाई, रिपेयर और अनइंस्टॉल का ऑप्शन दे रहा है। अगर आपने इसे इंस्टॉल नहीं करा है तो जैसे ही आप ओपन करेंगे, यहाँ पे मॉडिफाई के प्लेस पे, कहाँ पे मॉडिफाई के प्लेस पे आपको इंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा और आपको वहाँ पर उसे क्लिक कर देना है और आपका Python का जो IDLE ऐप है उसका installation स्टार्ट हो जाएगा।
जैसे आपका इंस्टॉलेशन फिनिश होता है, आपको फिनिश का ऑप्शन मिलेगा सेम इस कैंसिल वाले प्लेस पे, या हो सकता है थोड़ा इधर भी, उस पर क्लिक कर देना। और जैसे आप फिनिश कर देंगे, आपके जैसे आप फिनिश पे क्लिक करेंगे, आपके पीसी के या लैपटॉप के search बार पे जाना है और वहाँ पे हमें टाइप करना है I D L E. I D L E के लिए जो हमारा ऐप है वो हमारा शो हो जाएगा, उसे हमें क्लिक करना है और इस ऐप को ओपन करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं ऐप अभी ओपन हो रहा है। ये देखिए, जैसे ही हमारा ऐप ओपन हो जाएगा वो हमें कुछ इस तरह दिखाई देगा, जहाँ पे ऊपर लिखा होगा Python का वर्जन 3.8.3 और उसके कुछ कॉपीराइट्स। और हमें चेक करना है कि ये करेक्टली इंस्टॉल हुआ है या नहीं, करेक्टली वर्क कर रहा है या नहीं। तो उसके लिए हम सबसे बेसिक प्रोग्राम जो हमारा बेसिक प्रिंटिंग प्रोग्राम, उसको टाइप करके चेक करेंगे। प्रिंट हेलो वर्ल्ड, ये हमारा सबसे बेसिक प्रोग्राम है। जैसे मैंने प्रिंट लिखा, उसके बाद ब्रैकेट स्टार्ट करें और हमें जो भी प्रिंट कराना है हम उसे कॉलम्स पे देते हैं। जैसे हमने ये करके इसको एंटर हिट करा, हेलो वर्ल्ड, जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये करेक्टली जैसा कि हमने प्रिंट कराया बिल्कुल वैसा ही प्रिंट कर रहा है। तो दोस्तों इसके बिल्कुल बहुत ही ईजी थ्री स्टेप्स हैं। हमें चेक करना है कि हम लोग internet से कनेक्टेड है या नहीं। कनेक्टेड है तो हमें हमारे browser पे जाना है, Python की ओरिजिनल वेबसाइट को search करना है W W W dot python dot O R G. Python का ऑफिशियल पेज ओपन हो जाएगा। वहाँ पे जो भी हमें windows के लिए चाहिए था operating system, तो हमने windows के लिए क्लिक करा। यहाँ पे 62 बिट का ऑप्शन भी है और 32 बिट का ऑप्शन भी है। जैसे कि आप देख सकते हैं जिसके जिसके मल्टीप्लाई 86 नॉर्मल है तो 32 बिट है, मल्टीप्लाई 86 के बाद 64 लिखा हुआ है वो हमारा 64 बिट के लिए है। तो ये बहुत ही ईजिली थ्री स्टेप्स हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.